प्यारे बच्चेव, सत्ष्रीकाल मैं गुर्प्रितकोर पंजाबी दी ओनलाइन क्लास विजत्वाड़ा स्वागत है। गुर्प्रितकोर पंजाबी ओनलाइन क्लास विजत्वाड़ा स्वागत है। सीज, तरम दे लेखे ला दिता, निकिया जिन्दा वड़े साक्याओ पाठ शुरू कर दे हां। पंजाब दा इतिहास कुर्बानिया नाल पर यापया है। सिखाँ दे पहले गुरू शिरी गुरू नानक देव जी ने सम काली बादशा बाबर नू जाबर क्या सी। जालम ओ अपनी प्रजा दे ते बहुत जुल्म करदा सी। इस जुल्म दे खिलाफ बाकी गुरू साहिबान अते सिंगानों भी लड़ना पया। बाबर 1526 इस्वी वेच पारदी तरती ते आया इसने हमला कीता। ते थे योने अपना राज स्थापित कीता। ते उस तो बाद लम्मा समा जेड़े हो दे उत्रा दिकारी हो पारदे लोकां ते जुल्म करदे रे। परेथे गुरू साहिब जी ने बाबर नू कीके जाबर क्योंकि ओ बहुत जुल्म करदा सी। लगपग 300 साल मनुक की अजादी दे हाकले लड़ाई चल दी रही। गुरू ग्रंद साहिब जी दी संपादना करन वाले दुनिया दे महान संपादक। शीरीगुरू अर्जन देव जी पंजमें गुरू हैं। कीकेह देविच दुनिया दे महान संपादक। क्योंकि ना ने गुरू ग्रंद साहिब जी दी संपादना कीती 1604 स्विविच। एना नुवी शिरी गुरु अर्जन देव जी नुवी शहीद कारदित्ता गया सिर्फ फेसल लई कि ओनाने सारी मानव जाती दे कल्यान लई गुर्बानी दाख जानना इकत्तर किता सी क्यों शहीद किता क्यों कि ओनाने गुर्बानी 81 करके गुरु ग्रंथ सहेब जी दी संपाधना कीती गुरु अर्जन देव जी सिखांदे पंजवें गुरु सन तेना ने गुरु ग्रंथ सहेब जी दी संपाधना 1640 स्विवेच कीती थोड़े समय बाद ही मुगल बादशा औरंग जेब नाम तुसी याद रखना है औरंग जेब नेहकूमत दे नशेवेचा के लोगका नू जबरदस्ती मुसल्मान बनाना शुरू कर दिता उसने ता जुल्म दी हद ही कर दिती बहुत अत्याचार कीते किसली मुसल्मान बनाना ली सार्यानू की मुसल्मान ता रमजड़ा तुसी हो सार्याने सविकार करना जबरदस्ती हो मुसल्मान बना रहा सी यस कर के हो लोगकाते जुल्म कर रहा सी बहुत जालम सी चारे पासे हाहाकार माच गई किसे पासे कोई फर्याद नहीं सी सुनी जा रही फर्याद सुनन वाला कोई भी नजर नहीं सी आ रहा सब पासेओ निराशो के कुझ कश्मीरी पंडत गुरुतेग भादर जी पास अनान्तपुर साहेव आए गुरुतेग भादर जी सिखांदे नोमे गुरु शिरी गुरुतेग भादर जी कौन आया ना कुल कश्मीरी पंडत पर्याद लेके आए क्योंकि औरंग जे जवर्दसी मुसलमान बना आरे आसी ते फिर एक अठे ओके गुरुतेग भादर जी पास आए अनन्दपुर साहे विखे ओना दी बेंती सुनके आपने जबरी तरम बदली दे खिलाफ दिल्ली दे चांदनी चोक विच आपनी कुर्बानी दे दित्ती कित्ते दिल्ली दे चांदनी चोक विच इत उसी नाम याद रखना है एट्थे होने गुर्द्वारा साहेब सुशोबित है गुरुतेग भादर जी दी शहीद्धी उप्रंथ गुरुतेग भादर जी ने भी शहीद्धी बे दित्ती तरम बदली दे खिलाफ लोकानो न्याए दिलान वास्ते गुरु सहीब जी ने अपनी कुर्बानी दित्ती शहीद्धी दित्ती तेस शहीद्धी तो प्रंथ गुरु गोबिन सिंग जी ने पंथ दी बाग दोर आप संबाली गुरु गोबिन सिंग जी दस्वें गुरु पिता शिरी गुरु गोबिन सिंग जी ओदो ओना दी उमर? 9 साल सी गुरु गोबिन सिंग जी दी उमर ओदो किनी सी? 9 साल दी पर गुरु सहीब जी ने पंथ दी बाग दोर आप संबाली जुल्मा दी मारतों अक्के थे थक्के लोग जुल्मा तो थक चुके सां लोग तफिर ओ नने गुरु जी दी खालसा फोज विच परती होन लग पे गुरु जी ने सबना दी अजादी ले बीड़ा चुक्या जुल्मा तो अजादी धना दा बीड़ा गुरु जी ने आप चुक्या अनानपुर साहिव इखे रहन दे आँ वड़े साहिव जादे अजीत सिंग अते साहिव जादे जुजा आर सिंग इना अनुवी बाक्की फोज दे नाल नाल तीर अंदाजी को ओड़सवारी अते शस्तर विद्या दित्ती जान दी सी गुरु सहिव जी दे चार सहिव जादे सन जिना विचो बड़े दो बड़े दो अजीत सिंग जी ते साहिव जादा जुजार सिंग जी एना ने भी फोज दे नालनाल तीर अंदाजी को ओड़ स्वारी ते शस्तर विद्या सिखी ते चोटे साहिब जादे बाबा जोरावर सिंग जी अते बाबा फते सिंग जी अजे बहुत चोटे सन ओनानु पढ़ना लिखना सिखाऊन दे नाल उचेरा ग्यान भी दित्ता गया गुरबाणी दा ग्यान भी ओनानु दित्ता गया गुरु कर्दी मर्यादा ओनानु सिखाई गई एनी दिनी खाल साफ ओज ने अपनिया मश्का तेज कर देती, अब्यास तेज कर देते अनानपुर साहिब दी तरती रंजीत नगारा गूँजदा रंजीत नगारा गुरु साहिब जी ने रंजीत नगारा त्यार करवाया ते खाल सा फोज जिदो अब्यास कर दी ते रंजीत नगारा गुज़ दा गुरु गोबिन सिंग जी कलगी तोड़ा सजान दे, कलगी सजान दे, खाल से दी अपनी सल्तनत कायम हो लगी, खाल से दी सल्तनत त्यार हो गई, गुरु जी कैन लगए? इन गरीब सिखन को मैं दियो पातिशाही, जेडे जुलमा दे लताडे हो ये लोकसन, निमाने लोकसन, केंदे होना नुमे अब पातिशाही, पातिशाब ना देंगा, अब उच्चा दर्जा दवामांगा, कदे केंदे, इन ही की किरपा के सजे हम है, कि इना दी किरपा नाल ही, इना करके ही, मैंनु मान प्रापत हो रहा है, गुरु सहिब जी ने आप पंज प्यारेयां को अमृत शक्यासी, नहीं मोसे गरीब क्रोर परे हैं, केंदे, नहीं ता, मेरे तो, होर क्रोणा लोके होजे, हन जेडे, निमाने हन, निमाने तो, निमाने, लोक जेडे, हन इस तर्थी दे, पर केंदे, इना दी किरपा नाल, मैंनु उच्चा दर्जा प्रापत होया है, मान प्रापत होया है, बस फेर किसी, बाई तार दे, पहाडी राजया ने, दिल्ली दे मुगल बादशा, औरंग जेबनु क्या, के मोका संबालो, के ना ने देख्या कि साड़ी, ता सत्ता जड़ियो, खतम हो रही है, साड़ा राज होली होली, खतम हो जाएगा, क्योंकि, खाल से दी सल्तनत काइम हो रिस्ते, एजी जेना कोलो, देख्यी ने के ये चीज सैन नहीं होई है, तेना ने की किता, मुगल बादशा, औरंग जेब कुल चलेगे, कि तुसी मोका संबालो, ओना दे कान परे, की केंदे, नहीं ता, हिंदोस्तान तो अड़े हत्थों निकल जाएगा, गुरू जी दे, सिंगा अगे, तुसी अते असी की हाँ, ओना नुदर सी एस चीदा, की खाल से दी फोज जडी बहुत बहादर है, ते ओना दी हकुमत काइम हो जाएगी, एस करके ओ, औरंग जेब दे कोल चला गया, ओना जंगला बेलने आच नित ही, जंग दा अब्यास कर दे रंदेने, क्यों हमेशा अब्यास कर देने थे, एक देन तो अड़ा राज खतम हो जाएगा, औरंग जेब नो उना ने क्या, औरंग जेब दी शाही सेना ने अनन्दपुर साहब दे किले नू केर आप पालेया, पहाडी राजयां दी गाल सुनके, औरंग ज राईतार दे राजया ने शाही सेना दी मदद कीती, कई दिना तक यूद चालदा रहा, बारो राशन पाणी ओवी बंध हो गया, जिदों बारो राशन पाणी ना अन्दा वेख, खाल से फोज, खाल सा फोज किला खाली करके, रात देहने रेविच, अगा निकल तुरी, कि खाली कर देता गया, उस रात मी पैंड करके सर्सा नदी चड़ी होई सी, पूरे उफांते सी सर्सा नदी, खाल सा फोज सर्सा नूँ पार कर रही सी, ये बिटा वखरा वखरा है, खाल सा फोज सर्सा नदी नूँ पार कर रही सी, के पिच्छों मुगल सेना ने हमला कर देत इस चडप विच गुरु जी दा पवित्तर साहित रोड गया सारी फौज खेंड पुंड गई सारे खिलर गे वक्रे वक्रे हो गए एक दूजे तो अलाग हो गए गुरु जी दा परवार विच्छड गया बड़े साहिब जादे गुरु जी नाल चमकोर साहिब दी गड़ी विच मौर्चयां ते जाडटे उना नाल चाली सेंग होर वी सन उन गुरु साहिब जी नाल कौने वड़े साहिब जादे अजीत सिंग जी ते साहिब जादा जुजार सिंग जी ते नाल चाली सेंग होर वी ने ते चोटे साहिब जादे माता गुजरी जी नाल अपने रसोईए गंगु नाल उस दे पिंड सहेडी चले गए चोटे साहिब जादे साहिब जादा जुरावर सिंग ते साहिब जादा फते सिंग जी उत्तों सू मिलनते मुरिंडे दे को अतवाल ने माता गुजरी जी अ ते चोटे साहव जादेया नूँ गिर्फतार कार लेया गया ना नुसरांद ते सुब्वेधार वजीर खान दे कचैरी विच पेश की ता गया मुरिंडे दे कोटवाल ने उना वना गिर्फता करके कचैरी विच सुब्वे दार्वजीर खाँ दी कचैरी विच पेश कीता दिसंबर महीने दे आखरी देन सान पोधा महीना देशी पोधा महीना चालरे यासी कडाके दी ठंड हुंदी यौ उस समेदे विच देसमबर महीने दे आखरी देन शन कडाके दे सरदी पह रही सी चोटे साहिब जानेया दी उमर मसां 7 तते 9 साल दी सी देखो कि lorsquije चोटे चोटे बाल ने गुरू साहिब जी दे 7 तते 9 साल दी उमर बहुत चोटी उमर है उना पुक्खन पाणे ओक्ख्यां सोख्यां रात लंगाई दूजे देन फेर पेशी पैणी सी फेर ओना उना उनु कचैरी विच पेश करना सी सिपाई माता जी कोलो साहेव जाद्यानू लैगे कचैरी विच सूब्बे ने फेर बच्यानू हार किसमदा लालच दित्ता कितानू बख्ष दित्ता जाएगा तुसी इसलाम कबूल कर लो पर साहेव जादे अडोल चित रहे उना उनू रात नू फेर माता जी कोल ठंडे बुर्ज विच बांध कर दित्ता गया उना बच्याने इसलाम कबूलनी किता डरे नहीं अडोल रहे इस रात गुरु जी दे इक सरदालू मोती मेरे मोती मेरे ने बड़ी जुगतनाल माता जी अते साहेव जाद्यानू दुद प्याया माता जी बच्यानू अपनी गोद विच लैके समझाओं दे रहे चोटे-चोटे बाल साथ तते नो साल दे माता जी की समझाओं दे रहे केना जालमा दी इन नहीं मननी तुसी एना दी गल मन के इसलाम कबूल नी करना तुसी हार नी मननी अखीर तीजे दिन फिर सवेरे सिपाई आगे माता जी को लों साहिवजाद्यानू कचैरी विच लैगे कचैरी विच पेश कीता गया उना सुब्बा वजीर खाने साहिवजाद्यानू ड्राया कि जेकर तुसी अपना तरम ना बदल्या ता तु आनू कतल कर दिता जावेगा साहिवजाद्याने इन सविकार ना किती साहिवजाद्ये डरे नी उनाने इन सविकार नी किती उनाने ओधी गालनू मन्या नहीं एक विजीर ने साहिवजाद्यानू पुछया कि जेकर तु आनू छट दिता जावे ता तुसी की करोगे उन्हाने क्या? असी फौज त्यार करांगे अते जुल्म नल टक्कर लमांगे ए सुनके दिवान सुच्चा नंद जिसनु की चूठा नंद भी क्या जानदा है कैन लगगा सूला जामदियां दे मू टिक्खे हुन देने उन्हे कुछ होर भी क्या? की साप दे बच्चे साप ही हुन दे ने एना नू हुने ही खतम कर दे ओ दूझे पासे मलेर कोटडे दे नवाब शेर खाने सुबे नू समजाया शेर खाने समजाया की कहनदे, की ए त lbach्चे हन, एना नाल साड़ा की वैर कि योने सही गल समझाई कि ये ता बच्चे नेना नल साड़ा कोई बैर नी जे टक्कर लेनी है ता इना दे पिता शिरी गुरु गोबिन सिंग जी नाल लई जावे पर ओधी गल नहीं सुनी गई कि चैरी दी सारी बैस नू सुनी अंट सुनी कर देया सरहंद दे सुबेदार वजीर खाने औरंग जेव नू खुश करन लई सही जाद्यानू नीहा वेचे चिनवा देता वड़े इनाम दे लालच वेच इसने औरंग जेव नू खुश करन लई कि मैं गुरु गोबिन सिंग जी दे चोटे-चोटे बालानू शहीद कीता है खुश करन लई साहीव जाद्यानू नीहा वेचे चिनवा देता माता गुजरी जी नू पता जोदो पता लग्या के बच्चे शहीद हो चुक्के हन ता उना ने आप भी ठंडे बुर्ज वेच प्राण त्याग दिते माता जी भी प्राण त्याग गये इस साके नू वेक्स उनके लोग त्रा त्रा कार उठे इस आपका सुनिया लोग काता के सब कुछ पोंचया लोग बहुत दुखी होए इस तरह दी शहादत दी उदारन दुनिया वेच किते नहीं मिल दी केडे चोटे-चोटे बच्चे आनू नू नीहादे वेच चिनवाया आजाए किये होजी होर उदारन दुनिया वेच किते नहीं मिल दी समा पाके बंदा सिंग बहादर ने सरहांदते चड़ाई कारके सरहांदते हमला कीता के सुब्बे वजीर खानू इस जुलम दी सजा देती हाँ जी ये सरहांदते चड़ाई कीती बंदा सिंग बहादर ने साहिब जाद्यां दी याद विच ओना दे नाते स्कूल, कॉलेज अते हस्पताल खोले गए हन हर साल शहीदी स्थान फतेगड साहिब विखे 26 ताई 28 दिसंबर नू शहीदी जोड मिला लगदा है पंजाब परतों अते बारों भी लोग शर्दा दे फॉल पेट करन लई लखाँ दी गिंती वेच जोड़ दे हन अते निकियां जिन्दां दे इस वड़े साके तो प्रेरना लैके जबर्ख दे खिलाफ जूजन दी प्रेरना हासल कर दे हन सो एसी बच्चेव साड़ पाठ निकियां जिन्दां वड़े साके जिसनु पढ़के सानु ये पता लगदा कि किस तरा गुरु गोबिन सिंग जी दे छोटे छोटे बाल साहिव जादा जो रावर सिंग अते साहिव जादा फते सिंग ने देश अते कौम लई शिहीदी दिती परोनाने इन नामनी तनवाद